Mahadev betting app मामले में अब बॉलीवुड स्टार्स की मुश्किलें लगातार बढ़ती नजर आ रही हैं। इस केस में कई स्टार्स का नाम सामने आया है, जिन्हें ईडी ने अलग अलग डेट्स देकर मामले की पूछताछ के लिए बुलाया है। अब इस केस में बॉलीवुड एक्ट्रेस shraddha kapoor का नाम भी सामने आया है। ईडी ने पहले इस संबंध में ranbir kapoor को समन भेजा था। रणबीर को उन्होंने आज यानी कि छह अक्टूबर को पूछताछ के लिए बुलाया और इसके अलावा इस केस में कॉमेडियन kapil sharma, huma qureshi, hina khan का नाम भी सामने आ चुका है। अब shraddha kapoor को आज यानी कि छह अक्टूबर को पूछताछ के लिए बुलाया गया है। जानकारी तो ये भी है कि shraddha kapoor को रायपुर के ईडी ऑफिस पूछताछ के लिए बुलाया गया है, जहां ranbir kapoor समेत कई अन्य सितारों को भी पेश होने को कहा गया है। बताया जा रहा है कि ranbir kapoor ने दो हफ्ते का समय मांगा है और मिड डे की एक रिपोर्ट के मुताबिक ranbir kapoor ने अपने कुछ व्यक्तिगत कारणों के चलते दो हफ्तों की मोहलत मांगी है। दरअसल महादेव गेमिंग ऐप का बॉलीवुड सितारों ने प्रमोशन किया था, जिसमें गैर कानूनी तरीके से सट्टेबाजी होती है। जिन सितारों का नाम इस केस में सामने आया है, उन्होंने इस ऐप का एडवर्टाइजमेंट करने के लिए मोटी रकम वसूली है। इसके अलावा ये सितारे इस ऐप के मालिक की शादी में भी शामिल हुए थे। यही वजह है कि महादेव बेटिंग गेमिंग ऐप मामले में कई सितारों पर शिकंजा कसा गया है। अब देखना होगा कि आने वाले दिनों में कौन और किन सितारों से ईडी पूछताछ करेगी।